परिवर्तन और विकास को समझने के लिए इन्होंने मार्क्सवादी विचारधारा की शुरुआत। मार्क्स ने क्या किया था, आर्थिक गतिविधियों के आधार पर सामाजिक संरचना का विश्लेषण। उदारवादियों ने निरंकुश राजतंत्र, राजधर्म और राजाओं के अपार शक्ति अधिक।
उदासन किया,
नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मार्क्सवाद क्या है, उदारवाद विचारधारा क्या है तथा मार्क्सवाद और उदारवाद विचारधारा में क्या अंतर है। तो चलिए बिना देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो जब हम बात करते हैं मार्क्सवाद बनाम उदारवाद की, तो मार्क्सवाद और उदारवाद दोनों ही एक ऐसी अवधारणाएं हैं जिनका दुनिया भर के लोगों द्वारा समर्थन किया जाता है। मार्क्सवाद की शुरुआत कार्ल मार्क्स ने समाज में जो अभिजात वर्ग, अमीर वर्ग थे और जो मजदूर वर्ग थे, इनके बीच संघर्ष के परिणाम स्वरूप शुरू हुआ और परिवर्तन और विकास को समझने के लिए इन्होंने मार्क्सवादी विचारधारा की शुरुआत करी थी। दूसरी ओर उदारवादी धर्म, व्यापार, राजनीति स्वतंत्रता, नागरिक अधिकार आदि जैसी कुछ अवधारणाओं के संबंध में स्वतंत्र और समान होने के विचार पर जोर देते हैं। यानी मार्क्सवाद और उदारवाद दोनों अलग अलग क्या है, अवधारणाएं हैं। मार्क्सवाद जो है वो अमीर और गरीब वर्ग की बात करता है, जबकि उदारवाद जो है वो नागरिक की स्वतंत्रता पर अपने विचार रखता है। अब जैसे जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ते जाएंगे, हम इन दोनों के बीच की अवधारणाओं को और इसके बीच के अंतर को अच्छे से समझते जाएंगे। हम पहले बात करते हैं मार्क्सवाद की कि मार्क्सवाद जो है वो क्या है। ठीक है, तो देखो, मार्क्सवाद जो है वो कार्ल मार्क्स द्वारा प्रस्तुत एक राजनीतिक और आर्थिक सिद्धांतों को बताता है, विशेष रूप से पूंजीवादी सामाजिक संरचना के संबंध में। मार्क्स ने क्या किया था, आर्थिक गतिविधियों के आधार पर सामाजिक संरचना का विश्लेषण किया और उनके अनुसार अर्थव्यवस्था मनुष्य की जरूरतों को पूरा करने के लिए मुख्य आवश्यकताओं में से एक है। ऐसे आर्थिक संगठन जो इस तरह से बनाए गए हैं वे सामाजिक वर्गों के बीच सामाजिक संबंध, विचारधाराएं और राजनीतिक कानून की व्यवस्था तय करती है। ऐसा मार्क्सवादी विचारधारा कहते हैं, यानी कार्ल मार्क्स कहते हैं। यह कहना का क्या है कि आज समाज ने एक ऐसी व्यवस्था बना दी है जिससे आज समाज की व्यवस्था तय कर रही है कि जो लोग हैं, जो कानून है वो क्या करेगी, लोग कैसे काम करेंगे, और इसके कारण आज अमीर और गरीब वर्ग के बीच में खाई पैदा हो गई है। यानी अमीर अमीर हो गए हैं और गरीब गरीब हो गया है, जिसका कारण भी ये समाज और समाज के बनाए गए नियम हैं। ऐसा कौन कहता है, कार्ल मार्क्स द्वारा ऐसा कहा जाता है। इसके अलावा उन्होंने जब अपने विश्लेषण में समाज का विश्लेषण किया तो उन्होंने पूंजीवादी गतिविधि पर जोर दिया कि आज पूंजीवाद के कारण ऐसा हो रहा है। अब हम समझते हैं उदारवादी विचारधारा क्या है। तो उदारवादी विचारधारा पर जॉन लोके जो हैं उनके विचार बड़े अच्छे हैं। उन्होंने बोला उदारवाद को एक राजनीतिक दर्शन के रूप में उन्होंने पहचाना। उन्होंने बोला उदारवाद एक राजनीतिक दर्शन के रूप में पहचाना जा सकता है जो स्वतंत्र और मुक्त होने के विचार पर जोर देता है। यानी उदारवादी विचारधारा कहती है कि लोगों को स्वतंत्र होने दिया जाए, लोगों को मुक्त होने दिया जाए, उनको अपनी इच्छा अनुसार वो हर कार्य करने दिया जाए जो वो करना चाहते हैं। लेकिन उदारवादी सामान्य रूप से लोकतंत्र, नागरिक अधिकार, संपत्ति के दायित्व, धर्म आदि पर अधिक ध्यान केंद्रित करते हैं और उदारवादियों ने निरंकुश राजतंत्र, राजधर्म और राजाओं के अपार शक्ति अधिकार को मानने से भी मना कर दिया। यानी ये नहीं मानते कि कोई हमसे ज़्यादा ताकतवर है। अगर लोगों को खुली छूट दी जाए तो वो अपनी शक्तियों का प्रयोग करके आगे बढ़ सकते हैं, ऐसा उदारवादी लोग मानते हैं। उन्होंने बोला कि राजतंत्र के बजाय उदारवादियों ने लोकतंत्र को बढ़ावा दिया कि राजतंत्र में कुछ लोग अमीर होते हैं जबकि लोकतंत्र में सबको छूट दिया जाए तो वो भी आगे बढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि मार्क्सवाद और उदारवाद में अंतर क्या क्या है। तो देखो, जब हम मार्क्सवाद की बात करते हैं ना, तो मार्क्सवाद एक सिद्धांत है जबकि उदारवाद एक विचारधारा है। पहला अंतर दोनों में यही है। दूसरा, मार्क्सवाद सामाजिक परिवर्तनों की बात करता है जबकि इसके विपरीत उदारवाद क्या करता है, व्यक्तिगत अवस्था से संबंधित है, यानी ये व्यक्ति की अवस्था से संबंधित है, जबकि मार्क्सवाद क्या करता है, वो सामाजिक परिवर्तन की बात करता है। इसके अलावा हम बात करें तो देखो, ये तो अंतर की बात हो गई, लेकिन दोनों ही अवधारणा है ना, मार्क्सवादी और उदारवादी अवधारणा, ये आज पूरे विश्व भर में लोकप्रिय होते जा रहे हैं और लोगों द्वारा इन दोनों अवधारणाओं पर अपने अपने विचार रख के लोगों द्वारा इनको अपनाया जा रहा है। तो हम चाहे बात करें मार्क्सवादी सिद्धांत की या उदारवादी सिद्धांत की, ये दोनों ही विचारधारा आज लोगों द्वारा बड़ी मात्रा में अपनाया जा रहा है। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है ये वहीं पर समाप्त होती है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।